परिचाय अभिलक्षनों के विशय में पढ़ा था हाँ, अब हम प्लैटी हेलमिन्थीज एसकलेमिन्थीज अनलिडा आर्थरोपोडा मोलस्का तथा एकाइनो डर्मेटा के अभिलक्षनों के विशय में चर्चा करेंगे तो आप शुरू करें उद्देशे इस पार्ट के अन्त में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे प्लैटी हेलमिन्थीज एसकल मिन्थीज अनलिडा और्थोपोडा मोलस्का तथा एकाइनो डर्मेटा के अभिलक्षनों को समझना प्लैटी हेलमिन्थीज प्लेटी हेलमिथीज प्राणी प्रिष्टा धर रूप से चप्टे होते हैं। इसलिए इन्हें समानिता चप्टे क्रिमी कहा जाता है। पर जीवी प्राणी में अंकुष तथा चूशक पाई जाते हैं। विशेश ज्वाला कोशिकाएं परासरण नियंतरण तथा उत्सरजन में सहेता करती हैं। नर्मादा अलग नहीं होते हैं। निशेचन आंतरिक होता है तथा परिवर्धन में बहुत सी लार्वा अवस्था पाई जाती हैं। कुछ सदस्यों जैसे की प्लैनेरिया में पुनरुद भवन की असीम क्षमता होती है। उधारण टीनिया यानी फीता क्रिमी, फैसियोला यानी पॉन क्रिमी। एसकेल मिथीज का शरीर अनुप्रस्थ काट में गोला कार होता है। अता इन्हें गोल क्रिमी कहते हैं। ये मुक्त जीवी, जलिये, अथवा, स्थलिये तथा पौधे एवं प्राणियों में परजीवी भी होते हैं। ये दुई-पाश्व सम्मिती, त्रीकोरगी तथा गोही प्राणी होते हैं। इनका शरीर संगठन अंग तंत्रिस्तर का है। उत्सरजन नाल शरीर से अप्षिष्ट पदार्थों को उत्सरजन रंत्र के द्वारा बाहर निकालती है। नर तथा मादा एक लिंका श्रई होते हैं। अर्थाद एक ही होते हैं। प्राया मादा नर्से बड़ी होती है, उधारण, एसकेरिस यानि गोल क्रिमी, उचेरिया, फाइलिरिया क्रिमी, एंसाइलोस्टोमा यानि अंकुष क्रिमी, एंशी जलिया यानि लवणिये तथा अलवणिये जल, अथवा स्थलिये, स्वतंत्र रूप से रहने वाले जीव तथा कभी-कभी परजीवी होते हैं, ये अंगतंत्र स्तर की संगठन को प्रदशित करते हैं, तथा इन में दूई पाश्व सम्मिति होती है, एनलिडा त्रिकोर की क्रमिक पुन्द्रावृत्ती, विखंडित, खंडित तथा गुईये प्रानी होते हैं इनकी शरीर सतह स्पष्टता, खंड अथवा विखंडों, लेटिन, एनुलस, अर्थाद, सूक्ष्म, वले में बटा होता है इसलिए संग को एनलिडा कहते हैं, इनमें अनुदैर्थ तथा वृत्ताकार, दोनों प्रकार की पेशियां पाई जाती हैं, जो चलने में सहायता करती है एक बंद परी संचरण तंत्र उपस्तित होता है, नेफरी डिया परासरण नियमन तथा उच सर्जन में सहायता करता है तंत्रिका तंत्र में एक जोड़ी गुच्छिकाएं, यानि एक वचन गेंगली लियोन होती हैं, जो पाश्वत तंत्रिकाओं द्वारा दोहरी अधर तंत्रिका रज्जू से जोड़ी होती हैं नेरिस नेरिस एक जलिये एक लिंगा श्रई होती है, लेकिन केंचुए तथा जोग में नर तथा मादा प्रथक नहीं होते, तथा उभै लिंगा श्रई होते हैं, जनन लेंगिक विधी द्वारा होता है और्थो पोड़ा, प्राणी जगत में 75 प्रतिशत तक और्थो पोड़ा होते हैं, अर्थो यानि जॉइंट, पोड़ा यानि एपेंडेस और्थो पोड़ा में सबसे बड़ा समुह कीट होते हैं, ये एक मात्र आग कशेरू की होते हैं, जो उड़ सकते हैं इनमें अंग तंत्रिस्तर का शरीर संगठन होता है, ये दुईपाश्व सम्मिती, त्रिकोरिक, विखंडित तथा प्रगोही प्राणी है शरीर में सिर, वक्ष तथा उदर होते हैं, और्थो पोड़ा में काड़ा बाहिशरीर, खंडिकृत शरीर तथा संधी युक्त पाउं होते हैं श्वसन अंग क्लूम, पुस्ट क्लूम, पुस्ट फुपुस अथवा श्वसानी काउं के द्वारा होता है परिर संचरन तंत्र खुला होता है, समवेदी अंग जैसे श्रिंग काई, नेत्र, समान तथा संयुक्त, संतुलन पुटी, स्टेटोसिस्ट उपस्तित होते हैं उस सर्जन मैल पीगी नलिका के द्वारा होता है, ये अधिकांश एका लिंगी श्रय होते हैं निशेचन आंतरिक होता है, ये अधिकांश दा अंड़ प्रजक होते हैं, परिवर्थन प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष हो सकता है मकडों में संधी युक्त पाउं यानि आठ पाउं जबडे तथा पंक होते हैं सैंटीपीट अपनी बहुत सी टांगों का प्रियोग शत्रूआं से भागने में करता है सहसरपाद किसी भी खत्रे को भाव कर अपने शरीर को मोड लेते हैं आर्थिक रूप से महत्पून कीट है एपिस यानि मधुमक्की वाब बाम्बिक्स यानि रेशम कीट, लैसिफर यानि लाख कीट, रोगवाह कीट, एनाफलीस, क्यूलेक्स तथा एडीस यानि मच्छर, यूथपीडक तिढधी यानि लोकस्टा, जीवित जीवाज्म लिम मुलस यानि किंग क्रेब आदी, उधारण, बीटल, सहस्त्रपाद, सेंटिपीड, मकड़ा, क्रेब मुलस का मुलस का दूसरा सबसे बड़ा प्राणी संग है, मुलस का स्थलिये अध्वाजलिये, यानि लवणियें एवं अलवणियें तथा अंग तंत्रिस्तर के संगठन वाले होते हैं ये दूई पाश्व सम्मिती, त्रीकोर की तथा प्रागोही प्राणी हैं, इनका शरीर कोमल, परंतु कठोर, केल्शियम के कवच से ढखा रहता है, तथा अखंडित होता है, जिसमें सिर, पेशिये पाद, तथा एक अंतरंग ककुध होता है केवल कुछी में कवच नहीं होते हैं, स्कुईट तथा ऑक्टोपस भी मुलस का होते हैं, कड़े कवच छोटे होते हैं, किंदु शरीर अंदर होता है तवचा की नरम तथा इस्पंजी परत ककुध के ऊपर प्रवार बनाती है, ककुध तथा प्रवार के बीच के स्थान को प्रवार गोहा कहते हैं, जिसमें पंक के समान क्लों पाई जाते हैं इनके श्वसन तथा उसर्जन कारे करते हैं, सिर पर समवेदी स्परशक होते हैं, मुख में भोजन के लिए रेती के समान खिसने का अंग होता है, जिसे रेती जिफा यानि रेडुला कहते हैं उधारन स्नेल तथा सीस क्लैप, आक्टोपस तथा सीसलग एकाइनोडरमिटा एकाइनोडरमिटा में केल्षियम युक्त अंता कंकाल पाया जाता है, इसलिए इनका नाम एकाइनोडरमिटा यानि शूल युक्त शरीर है सभी Echinodermita समुद्रवासी होते हैं तथा इन में अंग तंत्रिस्तर का संगठन होता है वायस्क Echinoderm अरिये रूप से सम्मिती होते हैं जबकि लार्वा दुई पाश्व रूप से सम्मिती होते हैं इनका सम्मंद आकशिरुकियों के एक समुसे है जिसमें ट्यूब नुमा छोटे पाउं होते हैं और शरीरिक अंग केंद्रिये हिस्से के इर्द गिर्दे स्थित होते हैं एक सितारा मचली की पाँच भुजाएं होती हैं तथा सिर नहीं होता है सितारा मचली का कड़ा, कांटेदार, कवच, प्राणियों की रक्षा करता है समुदरी अर्चिन भी समान समुह का हिस्सा है इसका शरीर शूलों से ढखा होता है पाचन तंत्र पूर्ण होता है तथा समानिता, मुख, निचले अर्थाथ, अधर तल पर एवं मलद्वार, प्रिष्ट तल पर होता है जल समवहन तंत्र इस संग की विशिष्टता है जो चलन यानि गमन तथा भूजन पकड़ने में तथा श्वसन में सहायक है स्पर्ष्ट उस्सर्जन तंत्र का अभाव होता है नर एवं माधा प्रिथक होते हैं तथा लेंगिक जनन पाया जाता है निशेचन समानिता बाहे होता है परिवर्धन अप्रत्यक्ष एवं मुक्त प्लावी लार्वा अवस्था द्वारा होता है उधारण एस्टेरियस यानि तारामीन, एकाइनस यानि समुदरी अर्चिन, एंटिटोन यानि समुदरी लिली, कुकुमेरिया यानि समुदरी करकटी तथा ओफियूरा यानि भंगुर तारा क्या आप जानते हैं, गोगेंबर ने सन 1869 में प्लेटी हेलमिथीज शब्द दिया, लमार्क ने 1809 में एनिलीडा शब्द दिया, जेकलेन ने एकाइनोड़मिटा शब्द दिया सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं प्लेटी हेलमिथीज में चप्टा शरीर होता है तथा ये दूइकोरिक सम्मिती का प्रदशन करते हैं एसकेलमिथीज कूट प्रागु होते हैं तथा इन में परजीवी और गैर परजीवी गोल्ड क्रिमी होते हैं एनिलिडा दुई कोरिक सम्मिती होते हैं तथा बंद परी संचन और तंत्र होता है। केंचुए, नेरीज, हिरूद दीनेरिया, सी माउस तथा लीच एनिलिडा होते हैं। केंचुए में विखंडित, खंडी भवन पाया जाता है। इनके शरीर में नलिका, योजना के भीतर, नलिका पाय जाती है। और्थोपोडा प्राणी जगत का सबसे बड़ा संग है, जिसमें विखंडित, खंडिबवन, कंकाल तथा संधी युक्त प्राणी पाए जाते हैं। और्थोपोडा संग में कीटों की सरवाधिक प्रजातियां होती हैं, मक्खी, मच्छर तथा तिलचटे कीट वर्ग में आते हैं। तथा काला जार आदी इन कीटों की वजह से ही होते हैं। मुलस्का का शरीर कोमल परंतु कठोर केल्शियम के कवज से ढगा रहता है। शरीर काईटन से बने बाहरी कंकाल में आच्छादित होता है। मुलस्का अन से प्रवार तथा अखंडित शरीर की वजह से भिन्न होते हैं। धीला प्रवार मुलस्का में शरीर पर पाए जाते हैं। एकाइनो डर्म की पहली तवचा होती है तथा समुद्री होते हैं। जल्समवहन तंत्र इस संग की विशिष्टता है। एकाइनो डर्मिटा में अखंडित प्रागोहा, व्यसको में अरिय सम्मिती तथा लार्वा में दुईकारिक सम्मिती होती है। इन में मौकिक तथा अब मुक सते हैं होती हैं।